हेलो दोस्तों, आइए स्वागत है आप सभी का अपना इस YouTube channel G N V study centre में दोस्तों, और मैं हूं पप्पू पहाड़ी यादव। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप लोग के लिए रीजनिंग का बहुत ही ज़बरदस्त धमाका लेकर दोस्तों आए हैं इस वीडियो में। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा तो कोई भी क्वेश्चन होगा आसानी से समझ जाइएगा दोस्तों। देखिए एक बात हम बताना चाहते हैं दोस्तों, जिस भाई का मैथ रीजनिंग वीक है, कमज़ोर हैं, एकदम जीरो हैं, तो हमारे इस G N V study centre channel पर जाए और जो रेड बटन है उसको सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन जो ऑन का है उसको ओके कर ले, ताकि जो भी वीडियो हम बनाते हैं आसानी से आप लोग के पास दोस्तों पहुंच जाए। क्योंकि एकदम जीरो से, बेसिक से हम अपने इस चैनल पर मैथ रीजनिंग को दोस्तों पढ़ा करके वीडियो अपलोड करते हैं और बताते हैं। कहीं ना कहीं आपका प्रॉब्लम है तभी मैथ रीजनिंग में दिक्कत है, कहीं ना कहीं आप लापरवाही किए हैं तभी मैथ रीजनिंग में दोस्तों आपको प्रॉब्लम हो रहा है। तो उन सभी का सॉल्यूशन हम इस चैनल पर आप लोग के लिए ज़रूर करते हैं, हमेशा करते हैं। पार्ट वाइज वाइज करके हर चैप्टर को दोस्तों पढ़ाते हैं, कोई भी चैप्टर हो पार्ट वाइज करके एकदम फ्री क्लास देते हैं। अगर इसके बाद कहीं प्रॉब्लम है कमेंट बॉक्स का सहारा लेना है दोस्तों और कमेंट में बात बताना है, इसका सॉल्यूशन हम ज़रूर करेंगे। देखिए आज के जो वीडियो है वो मिसिंग नंबर का वीडियो है दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त वीडियो है आज का। आपको क्या करना है, क्वेश्चन को पहले ध्यान से देखना है, समझना है, उसके बाद क्या करना है, स्टार्ट करना है, सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त पहला ही क्वेश्चन है, इसको आराम से पहले समझिए, उसके बाद क्या लॉजिक इसमें लगेगा वो हम बताएंगे, क्योंकि एक ही क्वेश्चन को दोस्तों बहुत टाइप से बनाया जा सकता है, लेकिन वैसे लॉजिक से हम बताएंगे, वैसे मेथड समझाएंगे, बताएंगे कि ज़िंदगी में भूलने के लिए दोस्तों सोचना पड़ेगा आपको। तो आइए चालू करते हैं, देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए तीन है, पाँच है, नौ है, इक्यासी है, यहाँ पर सात है, दो है, यहाँ पर छः हैं, यहाँ आठ हैं, चौंसठ हैं, यहाँ पर चार हैं, तो सात चार। तो फिर यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर सात हैं, उनचास हैं, चार हैं, पाँच हैं, तो यहाँ पर सात हैं, यहाँ पर चार हैं, यहाँ पर क्या होगा आपको ज्ञात करना है दोस्तों। तो देखिए आइए पहले थोड़ा सा इसमें क्या लॉजिक लगेगा कि आपको ज़िंदगी में भूलने के लिए सोचना पड़ेगा, उसको देख लेते हैं। देखिए यहाँ से पहले स्टार्ट करते हैं, मिसिंग नंबर का बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों। यहाँ पर क्या है, नौ है, तो यहाँ पर क्या दिया है, एक ही इस बॉक्स में पहले इस संख्या को देखेंगे या यहाँ से इसको चेक करेंगे, इधर से इधर, या इसको चेक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए नौ है, इक्यासी है, कुछ यहाँ पर सीरीज ऐसा मिल रहा है। नौ का यहाँ पर क्या किया है, इक्यासी किया है, तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे सॉल्व करना। यहाँ पर तीन है, पाँच है, तो यहाँ पर तो कुछ पॉइंट नहीं दिख रहा है। यहाँ पर नौ है, इक्यासी है। तो देखिए कैसे इसको सॉल्व किया जाएगा, थोड़ा सा पहले देखिए, क्योंकि बार बार दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आता है और बार बार आया हुआ क्वेश्चन ही रिपीट आप लोग के लिए इसलिए हम कराते हैं कि उस टाइप के जो भी क्वेश्चन आएगा तो आपको सॉल्व करने में प्रॉब्लम नहीं होगा, आसानी से आप लोग हल कर लीजिएगा और गर्दा उड़ा दीजिएगा। यहाँ पर नौ है, फिर इक्यासी है, तो नौ का स्क्वायर किया है तो इक्यासी आया है। ये तो बात इसमें कोई डाउट नहीं होनी चाहिए। नौ है तो इक्यासी किया है, कोई दिक्कत नहीं। अगर इस नौ से इस इक्यासी को डिवाइड कर दिया जाएगा तो कितना आएगा, नौ नौ कितना होता है इक्यासी, यानी इस नौ से इक्यासी को डिवाइड किया जाएगा तो नौ आएगा, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर देखिए अगर इस पाँच और तीन का डिफरेंस कर लिया जाए तो पाँच में से तीन जाएगा तो कितना होगा, पाँच में पाँच में से तीन जाएगा तो दो बचेगा। अगर इस दो को इसमें से घटा दिया जाएगा तो कितना आएगा, सात आ जाएगा। यही सात यहाँ पर रखा है दोस्तों, कोई दिक्कत नहीं। ये सात कैसे आया समझ गए होंगे। इस इक्यासी इस नौ, इस नौ से इस इक्यासी को डिवाइड किए तो नौ आया, और पाँच और तीन का डिफरेंस किए तो दो आया। अब इस नौ को घटा लेंगे, ये, ये दो वाला घटा लेंगे नौ में से तो सात आ गया आपका, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पर सात हो गया। उसी तरह फिर यहाँ आठ हैं, आठ का अगर स्क्वायर कीजिएगा तो चौंसठ दिया है, कोई दिक्कत नहीं। इस आठ से चौंसठ को डिवाइड कीजिएगा तो आठ आठ कितना होता है चौंसठ, यानी आठ हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब यहाँ पर इन दोनों का डिफरेंस लिए थे, पाँच में से तीन को घटाए थे तो दो आया था, और जो ये डिवाइड आया था उसमें से इसका डिफरेंस घटा लिए थे तो सात आया था। यहाँ पर चौंसठ में अगर आठ से भाग दीजिएगा तो आठ आएगा, आठ आठ चौंसठ, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर छः में से दो को घटाइएगा तो कितना होगा चार, तो चार इसमें से घटा लीजिए, तो चार घटाइएगा तो आठ में से चार गया चार, ये चार यहाँ पर आया है, कोई दिक्कत नहीं। अब आप यहाँ पर भी वैसा ही रख सकते हैं, सात का स्क्वायर उनचास होता है, अगर सात से उनचास को डिवाइड कीजिएगा तो सात बार में जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। अब ये पाँच और चार का अंतर कीजिए, पाँच में से चार को घटाइएगा तो एक आएगा, इस एक को यहाँ से घटा लीजिए तो कितना आएगा छः आएगा, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या क्या रखाएगा तो छः रखाएगा, तो हो गया सात चार और यहाँ पर यहाँ सात चार और यहाँ पर क्या हो जाएगा छः हो जाएगा। तो दोस्तों हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग आसानी से समझ गए होंगे। इस टाइप के क्वेश्चन बार बार एग्जाम में आता है दोस्तों, बहुत बार रिपीट किया है क्वेश्चन क्वेश्चन है दोस्तों, तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है दो नंबर, ये भी क्वेश्चन बहुत ही वीवीआई है दोस्तों। देखिए क्वेश्चन को पहले समझिए, बार बार दोस्तों एग्जाम में ये सब आया हो रिपीट किया हुआ क्वेश्चन है दोस्तों। पी क्यू से लंबा है, आर पी से लंबा है, एस टी से लंबा है, लेकिन क्यू से छोटा है, तो इनमें सबसे लंबा कौन है? दोस्तों क्वेश्चन को सही से नहीं समझिएगा तो बहुत ही कन्फ्यूजन करता है इस टाइप के क्वेश्चन, और ज़्यादातर भाई स्टूडेंट लोग से नहीं बन पाता है। देखिए क्वेश्चन को पहले समझिए और कहाँ से हल करेंगे इस टाइप के क्वेश्चन को हम बताएंगे, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन को अगर सिंबल से आप हल कीजिएगा बड़ा छोटा वाला तो उसमें बहुत कन्फ्यूजन होता है। इसलिए हम बोले कि उस मेथड से आपको बनाना है। एक क्वेश्चन को बहुत टाइप से बनाया जा सकता है, लेकिन उस टाइप से बनाना है कि ज़िंदगी में भूलने के लिए सोचना पड़े। यहाँ पर क्वेश्चन बोल रहा है क्या, पी क्यू से लंबा है। पहले इतना बोला ना कि पी क्यू से लंबा है, तो पहले इसको देख लेते हैं कैसे लिखेंगे। देखिए पी क्यू से लंबा है तो यानी पी लंबा है क्यू से, तो पी जब लंबा है क्यू से तो पी को ऊपर लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। किससे, क्यू से, यानी क्यू से पी क्या है, लंबा है तो ऊपर रखिए, ऊपर मैंने बड़ा इसको है तो ऊपर रखिए, पी बड़ा है क्यू से, कोई दिक्कत नहीं।
आर पी से छोटा है, आर पी से क्या है, छोटा नहीं लंबा है, आर पी से क्या है, लंबा है। तो पी से आर जब लंबा है तो कोई दिक्कत नहीं, आर को यहाँ पर पी के ऊपर रख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। पी से जब लंबा आर है, पी से लंबा, तो पी से लंबा आर को कर दी, कर दिए यहाँ पर, आर पी से लंबा है, कोई दिक्कत नहीं। अब आइए, एस टी से लंबा है, एस टी से लंबा है, यहाँ पर एस टी से लंबा है लेकिन क्यू से छोटा है, क्यू से छोटा है कौन, एस, परंतु टी से लंबा है, तो क्यू से जब छोटा है एस, तो एस यहाँ पर क्यू से छोटा कर दिए। एस टी से लंबा है किंतु क्यू से छोटा, तो क्यू से छोटा इसको कर दिए। टी से लंबा है तो टी इसके नीचे आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। आप चाहे तो सिंबल वाला बड़ा छोटा से ही बना सकते हैं, लेकिन उसमें कंफ्यूजन होता है। यहाँ पर अब देख लीजिए, आपसे पूछा है कि तो इनमें सबसे लंबा कौन होगा, क्रम से इसको दर्शा दिए, यानी सबसे ऊपर आर है, उसके बाद पी क्यू एस टी। तो अब आसानी से आप इसमें छांट सकते हैं दोस्तों। इस टाइप के क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन बनता है। अगर दे देगा, इसमें तो दिया है सबसे लंबा कौन, तो आसानी से आप देख सकते हैं कि सबसे ऊपर है आर, तो सबसे आर बड़ा हो जाएगा यानी लंबा हो जाएगा, तो आपका ए ऑप्शन सही हो, हो जाएगा दोस्तों। लेकिन इसमें कभी-कभी पूछ देता है कि सबसे छोटा कौन होगा, तो सबसे छोटा देखिए टी हो जाएगा, बीच में कौन होगा तो क्यू हो जाएगा बीच में। इस टाइप के क्वेश्चन में तीन क्वेश्चन बनता है दोस्तों। तो सबसे बड़ा पूछेगा, सबसे छोटा पूछेगा, बीच में पूछेगा, तो आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। सबसे बड़ा पी होगा, सबसे छोटा टी हो, सबसे बड़ा आर होगा, उसके बाद सबसे छोटा टी हो जाएगा, बीच वाला क्यू हो जाएगा। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग आसानी से ये समझ गए होंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं इसके बाद वाले क्वेश्चन को। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, तीन नंबर यहाँ पर क्वेश्चन है और बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन है दोस्तों। दी गई श्रृंखला में कौन सी संख्या गलत है, यानी श्रृंखला कुछ यहाँ पर दिया गया है, इसमें आपको गलत संख्या क्या करना है, ढूंढना है। देखिए क्वेश्चन को पहले हम बार बार बोलते हैं कि पहले सही से समझिए, उसके बाद सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। दी गई श्रृंखला में कौन सी संख्या गलत है, यानी जो श्रृंखला दिया गया है सीरीज, इसमें कुछ गलत संख्या है, वो कौन सी गलत संख्या है वो आपको क्या करना है, ऑप्शन भी दिया है, देखना है, ज्ञात करना है। तो आखिर कैसे ज्ञात करेंगे, क्या इसमें सीरीज है, कैसे सीरीज चल रहा है, इसको पहले देखेंगे, उसके बाद ना इसमें ऑप्शन को आप निकालिएगा। तो यहाँ पर देखिए सीरीज क्या है उसको पहले थोड़ा सा देख लीजिए। यहाँ पर चार हैं, उसके बाद ग्यारह हैं, उसके बाद बत्तीस हैं, उसके बाद छियानवे हैं, उसके बाद दो सौ चौरासी है, उसके बाद आठ सौ इक्यावन है। यानी ये तो कन्फर्म हो गया कि सीरीज क्या है, बढ़ रही है। तो बढ़ रही है तो किस हिसाब से बढ़ रही है, किस टाइप से बढ़ रही है, उसको देखेंगे। तो यहाँ पर चार हैं, उसके बाद ग्यारह हो गया, उसके बाद ये बत्तीस हो गया। तो देखिए कैसे बढ़ रहे हैं सीरीज, इसको पहले देख लीजिए। ये चार हैं, अगर चार में यहाँ पर ग्यारह हैं तो थोड़ा सा आप यहाँ पर एक ध्यान दीजिए कि अगर गुणा कर दिया जाएगा चार से तो कितना हो जाएगा, बारह, बारह हो जाएगा, लेकिन एक कम दिया है। यहाँ पर ग्यारह में अगर चार से गुणा कीजिएगा चौवालीस होगा, लेकिन बत्तीस दिया है। अगर इस चार में तीन से गुणा कीजिएगा तो चार तीन कितना हो जाएगा, बारह, एक कम है। अगर इस ग्यारह में तीन से गुणा कीजिएगा तो ग्यारह तीन तैंतीस, एक कम है, बत्तीस, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। यानी सीरीज जो चल रही है वो मल्टीपल में चल रही है, गुणा में चल रही है, तो किस से गुणा करने पर ये आ रही है सीरीज, तो देखिए अगर चार में तीन से गुणा कर दिया जाए तो चार तिया कितना हो जाएगा, चार में तीन से गुणा कीजिएगा तो बारह हो जाएगा, बारह में एक कम कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, ग्यारह हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, एक ग्यारह दिया है, ये आ गया। अगर एक ग्यारह में तीन से गुणा कर दिया जाए तो ग्यारह तिया कितना हो जाएगा, तैंतीस हो जाएगा, तैंतीस में एक कम कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, बत्तीस। यानी तीन से गुणा करके एक कम कर रहा है सीरीज में, बत्तीस में तीन से गुणा कीजिएगा और एक कम कीजिएगा तो बत्तीस तिहाई कितना हो जाएगा, बत्तीस तिहाई छियानवे होता है, छियानवे में एक कम कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, नाइन्टी फाइव होगा, यानी पंचानवे। तो पंचानवे यहाँ पर है नहीं है, तो पंचानवे यहाँ पर होना चाहिए, जबकि छियानवे दिया है, कोई दिक्कत नहीं, पंचानवे होना चाहिए। अगर यहाँ पर 95 को तीन से गुणा करके एक घटाने पर चौरासी आ रहा है कि नहीं, ये भी चेक कर लिया जाए। तो 95 में अगर तीन से गुणा कीजिएगा, तीन पच्चे पंद्रह का पाँच कैरी का एक, नौ तिया सत्ताईस और एक अट्ठाईस, इसमें एक कम कीजिएगा तो कितना हो जाएगा दोस्तों, दो सौ चौरासी हो जाएगा, जो कि यहाँ पर दिया हुआ है दो सौ चौरासी। अगर दो सौ चौरासी में तीन का गुणा कीजिएगा, दो सौ चौरासी में तीन का गुणा कीजिएगा तो कितना होगा, आठ सौ बावन होगा, एक कम दिया है, कोई दिक्कत नहीं, ये भी ठीक है। देखिए तीन चौके बारह के दो, कैरी का एक, आठ तिरी के चौबीस, एक पच्चीस के पाँच, कैरी का दो, तीन दूनी छः और दो आठ, एक कम कीजिएगा तो आ जाएगा आपका एक पाँच आठ, यानी आठ सौ इक्यावन आ जाएगा, तो ये भी सही दिया है, यानी सब में तीन से गुणा किया है। यहाँ पर सिर्फ छियानवे ही गलत संख्या दिया हुआ है, तीन से गुणा करके बत्तीस में एक नहीं घटाया है, तो छियानवे आपका क्या हो जाएगा, गलत संख्या। दोस्तों इसमें पूछा है कि कौन सी संख्या गलत है, अगली संख्या नहीं पूछा है, ध्यान देना है। तो गलत कौन सी संख्या हो जाएगी, छियानवे, तो आपका बी ऑप्शन हो जाएगा, बी ऑप्शन में छियानवे है, यहाँ पर गलत संख्या है, यहाँ पर पंचानवे होना चाहिए। तो हम उम्मीद करते हैं कि ये भी क्वेश्चन आप आसानी से समझ गए होंगे। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों, वैसा ही क्वेश्चन हम कराते हैं जो बहुत वीवीआई होता है, बार बार क्वेश्चन रिपीट किया हुआ रहता है और एकदम बेसिक से जीरो से चालू करते हैं इस चैनल के माध्यम से। इसलिए बोलते हैं कि इस चैनल पर आप जाए, अगर मैथ रीजनिंग में वीक हैं तो इस चैनल पर जाए और रेड बटन को सब्सक्राइब करके ऑल का नोटिफिकेशन ऑन कर ले, ताकि जो भी वीडियो अपलोड करते हैं आसानी से आप लोग के पास पहुंच जाए। दोस्तों चलिए बढ़ते हैं, देखते हैं अगला क्वेश्चन को। चलिए देखते हैं चार नंबर क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने है। क्वेश्चन को पहले पढ़िए, उसके बाद देखा जाएगा किस तरह का क्वेश्चन है। नीचे दी गई श्रृंखला में अगला संख्या क्या होगी, नीचे दी गई श्रृंखला में अगला संख्या क्या होगी। दो सौ नवासी है, एक सौ छियानवे है, दो सौ छप्पन है, एक सौ उनहत्तर है, फिर यहाँ पर क्वेश्चन वाट है। अगली संख्या जो क्वेश्चन वाट है यहाँ पर, इसी संख्या को आपको क्या करना है, ज्ञात करना है, फाइंड करना है। दोस्तों देखिए, इससे पहले जो क्वेश्चन कराए उसमें गलत संख्या को ढूंढने के लिए बोला था और इसमें अगली संख्या को बोल रहा है, तो आपको क्या करना होगा। देखिए थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा तो आपको ये पता चल जाएगा कि जो भी संख्या यहाँ पर दिया है किसी न किसी संख्या का क्या दिया है, स्क्वायर दिया है, वर्ग दिया है। दो सौ नवासी ये भी किसी संख्या का वर्ग है, एक सौ छियानवे और दो सौ छप्पन और एक सौ उनहत्तर। तो जो भी संख्या दिया है यहाँ पर जो सीरीज है वो किसी न किसी संख्या का स्क्वायर दिया है। तो यहाँ पर भी कोई क्वेश्चन संख्या आएगा क्वेश्चन मार्क की जगह पर, तो ये भी किसी न किसी संख्या का क्या आएगा, वर्ग ही आएगा। आपको यही संख्या ज्ञात करना है। ऑप्शन कौन सा होगा, तो ऑप्शन में देखिएगा तो ये भी संख्या किसी न किसी संख्या का वर्ग ही दिया है। तो दोस्तों देखिए क्या दिया है, सीरीज का पैटर्न क्या है, किस तरह से सीरीज चल रही है, पहले इसको देख लिया जाए तभी तो आप यहाँ पर निकाल सकते हैं संख्या। देखिए यहाँ पर क्या दिया है, दो सौ नवासी दिया है, यानी दो सौ नवासी आपको पता होनी चाहिए कि सत्रह का क्या होता है, स्क्वायर होता है दो सौ नवासी। यहाँ पर क्या दिया है, एक सौ छियानवे, तो एक सौ छियानवे किस संख्या का वर्ग होता है ये आपको पता होनी चाहिए। तो एक सौ छियानवे चौदह का स्क्वायर होता है दोस्तों, किस संख्या का, चौदह का, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर क्या है, दो सौ छप्पन, तो दो सौ छप्पन किस संख्या का स्क्वायर होता है, तो सोलह का होता है, कोई दिक्कत नहीं। एक सौ उनहत्तर किस संख्या का स्क्वायर होता है, तो तेरह का स्क्वायर होता है। अब जरा देखिए सत्रह का स्क्वायर, चौदह का स्क्वायर, सोलह का स्क्वायर, तेरह का स्क्वायर। अब यहाँ पर किस संख्या का स्क्वायर आएगा आपको अगर पता नहीं है तो देखिए यहाँ पर सीरीज जो है थोड़ा सा एक बात कीजिए, एक संख्या गैप लगा करके और चलिए, यहाँ से सत्रह है, यहाँ पर क्या है सोलह है, एक कम किया है, यहाँ से एक संख्या को छोड़िए और आगे बढ़िए, तो आगे बढ़िएगा तो एक संख्या इससे कम आएगा, जो संख्या यहाँ पर आएगा इससे एक कम आएगा, उसका स्क्वायर कीजिएगा तो ये संख्या आ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर भी देखिए अगर इस संख्या का एक गैप करके यहाँ पर आए तो एक कम मिला, यहाँ से एक संख्या को छोड़िएगा, इस चौदह का स्क्वायर जो है इस यहाँ इसके आगे वाले संख्या को छोड़िएगा तो एक छोड़िएगा जब ये सोलह, तो यहाँ आइएगा तो तेरह का स्क्वायर है, यानी इससे एक कम का स्क्वायर है। तो जो भी यहाँ पर सीरीज चल रही है एक संख्या छोड़ करके और जो यहाँ पर संख्या उससे कम का स्क्वायर किया है, तो यहाँ से एक कम कीजिएगा सोलह का स्क्वायर, इसमें से एक संख्या छोड़िए और इससे कम कीजिएगा तो पंद्रह का स्क्वायर आएगा। तो पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है दोस्तों, दो सौ पच्चीस होता है, यानी क्वेश्चन मार्क की जगह पर क्या हो जाएगा, दो सौ पच्चीस हो जाएगा, सोलह से कम का स्क्वायर। अब यहाँ से अगर अगला संख्या देता तो इससे कम यानी बारह का स्क्वायर होता, लेकिन आपसे पूछा था यहाँ पर एक यहाँ से छोड़े संख्या सोलह का स्क्वायर, फिर यहाँ से एक छोड़े और यहाँ पर पंद्रह का स्क्वायर हो जाएगा। तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है, क्वेश्चन मार्क की जगह पर दो सौ पच्चीस को किस ऑप्शन में है देख लीजिए, बी ऑप्शन में है, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग आसानी से क्वेश्चन समझते ही होंगे। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं इसके बाद वाले क्वेश्चन को। दोस्तों अगला क्वेश्चन है पाँच नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर दिया है यदि चार प्लस तीन बराबर पच्चीस और आठ प्लस चार बराबर अस्सी हो तो पाँच प्लस छः बराबर क्या होगा दोस्तों। देखिए अलग टाइप का क्वेश्चन है, चार प्लस तीन बराबर पच्चीस दिया है, आठ प्लस चार बराबर अस्सी दिया है, तो आपसे पूछा है कि पाँच प्लस छः बराबर क्या होगा दोस्तों। तो देखिए चार और तीन को अगर ऐड कीजिएगा तो पच्चीस नहीं होगा, चार और तीन को ऐड कीजिएगा तो सत्ताईस हो जाएगा, सात हो जाएगा। यहाँ पर आठ और चार को ऐड कीजिएगा तो आठ चार बारह होगा, लेकिन अस्सी दिया है।
यहाँ पर पाँच और छः को ऐड कीजिएगा तो ग्यारह होगा, लेकिन ऑप्शन में क्या ग्यारह है? कहीं नहीं है, लेकिन जोड़ के तो नहीं दे रहा है यहाँ पर भी। अगर जोड़िएगा तो कितना हो जाएगा, चार सात के स्क्वायर कीजिएगा तो उनचास भी नहीं दिया है, तीन चौका बारह अगर मल्टीपल कीजिएगा तब भी नहीं आ रहा है, क्योंकि आठ चार बारह नहीं दिया है, आठ चौका बत्तीस भी नहीं दिया है। यहाँ पर पाँच और छः ग्यारह होगा तो ग्यारह नहीं दिया है, पाँच छः का तीस भी नहीं दिया है, तो क्या दिया है सीरीज देखिए, ध्यान से देखिए। यहाँ पर चार है, यहाँ पर तीन है, पच्चीस किया है ना, कोई दिक्कत नहीं। चार का स्क्वायर कीजिएगा तो कितना होगा, चार का अगर स्क्वायर कीजिएगा, चार का स्क्वायर तो सोलह होगा, और तीन का स्क्वायर कीजिएगा, तीन का स्क्वायर तो कितना होगा, नौ होगा। इस सोलह और नौ को ऐड कीजिएगा तो कितना हो जाएगा, पंद्रह और कैरी का एक, नौ छः पंद्रह और कैरी का एक, एक एक दो, पच्चीस आ गया, हो गया, कोई दिक्कत नहीं। यानी जो भी संख्या दिया है जोड़े में उस सबको क्या किया है, स्क्वायर करके जोड़ा है। चार का स्क्वायर सोलह, तीन का स्क्वायर नौ, सोलह और नौ को जोड़ा है तो पच्चीस आ गया है, कोई दिक्कत नहीं। जो यहाँ पर रिलेशन है उसी रिलेशन से इसको भी चेक कीजिए। आठ का स्क्वायर कितना होगा, तो आठ का स्क्वायर चौंसठ होगा, चार का स्क्वायर कितना होगा, सोलह होगा। इस चौंसठ और सोलह को ऐड कीजिए तो छः चार दस और कैरी का कितना होगा, एक, छः एक सात एक, हाँ हासिल आठ, तो अस्सी हो गया। अस्सी दिया है, हाँ अस्सी, अस्सी दिया है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर पाँच और छः है तो पाँच का स्क्वायर कितना होगा, पच्चीस होगा, छः का स्क्वायर कितना होगा, छत्तीस होगा। इसको ऐड कीजिए, छः पाँच ग्यारह का एक, कैरी का एक इधर, और ये तीन और दो पाँच एक छः, यानी आप पाँच और छः से पूछा है तो पाँच के स्क्वायर पच्चीस, छः का स्क्वायर छत्तीस ऐड कीजिएगा तो इकसठ आ गया। यानी जो रिलेशन इधर चल रहा है वही रिलेशन आगे भी चलेगा, तो इकसठ हो जाएगा आपका सही आंसर। किस ऑप्शन में है इकसठ, डी ऑप्शन में है, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। तो हम उम्मीद करते हैं कि जो भी आज के इस वीडियो में क्वेश्चन था दोस्तों बहुत ही ज़बरदस्त था और बार बार रिपीट किया क्वेश्चन था, आप लोग आसानी से समझ गए होंगे। कहीं दिक्कत होगा तो बताइएगा दोस्तों, कमेंट बॉक्स में जरूर उसका सोल्यूशन देंगे। मिलेंगे इसके बाद वाले वीडियो में दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही है। जय हिंद।